वेल्कम गाइज मैं डॉक्टर रूबलकॉर अभी मैं आपको बताऊंगी ड्राइफ रूट्स की बारे में कि कौन से ड्राइफ रूट्स ऐसे हैं जिनकी तासीर थंडी होती है यानि कि आप उसको गर्मी में भी उसका इस्तेमाल कर सकते हैं गर्मियों में आपको अपने खाने पीने में खास ख्यार रखना चाहिए ऐसे में आप उन चीजों का इस्तेमाल आपको करना चाहिए जो तासीर में थंडी होती हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ड्राइफ रूट्स की तासीर थंडी होती है वो कौन से ड अब यह पैट को हेल्दी रखने में भी की मदद करती है उसके बाद है खजूर की तासीर काफी गर्म होती है लेकिन ए आपके बोड़ी को हैल्दी रखने में बहुत जादा मदद कर सकती है इसलिए आप इसे पानी में भी holds करने से ietsगा वाओत को खाता है और यह को फाइदा देती है गर्मियों की सूखे सेव का इस्तेमाल करने से बहुत ज़्यादा फाइदे मिलते हैं इसका का इस्तेमाल करने से रेड ब्लेट सेल्स के जो प्रोडक्शन होता है उसको बड़ावा मिलता है इसलिए सूखे सेप का इस्तेमाल गर्मियों में करने से बहुत ही फायदे मिलते हैं इंजीर, इंजीर का सेवन गर्मियों में आप भिगो कर कर सकते हैं, इसमें ओमेगा 3 और ओमेगा 6 जीसे हेल्दी फैट्स होते हैं, साथ ही ये कैल्शियम और फाइबर के गुड़ों से भी भरपूर होती है खुबानी, इसकी तासीर भी गर्म होती है, आप इसे भिगो कर खा सकते हैं, इससे ये बॉड़ी को ठंडग देती है, इसके इस्तेमाल से आईरेनी की कमी को भी दूर किया जा सकता है चिरॉन जी, चिरॉन जी की तासीर ठंड़ी होती है, इसका इस्तेमाल गर्मियों में करना बेहद ही लापकारी होता है, बहुत ही जादा फाइदे मंद होता है, इसे खाने से बॉड़ी को एनरजी मिलती है, और इम्यूनिटी भी आपकी बढ़ती है तो गर्मियों के मौसम में आप ये सभी ड्राइफ रूट्स का इस्तेमाल बहुत ही कम मातरा में कर सकते हैं, सेहस को आपको बनाय रखना है, तो आप इसको पानी में भीगो कर खाएं, जैसे कि हमने आपको भी बताया है तो आप इसका इस्तेमाल करें, आपको बहुत ही फाइदी मिलेंगे, अगर आपको कोई भी कन्फीजन है तो हम नंबर दे रहे हैं, इस नंबर पे भी आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं, या आप कमेंट में भी पूछ सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आये तो हम हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे चैनल मैरी कोज लाइव लाइन को सब्सक्राइब करना न भूलें, थैंक्यू फ्रेंड्स